करते हैं आप सब आसा करती हूं आप लोग जहां है जैसे हैं सबस्वस्त रहे मेरे तो तब दॉन हो गई है थोड़ा सा अवास लग रहा होगा तो आज है तो अभी समय हो रहा है लगवक्त सारे बारा सुभा से मैं आप लोगों से नहीं मिल पाई इसके पिछी कारण था कि चार दिन बाद मेरा बेटा इसकूल गया सटरेडे संडे मंडे और स्राइडे को भी उसका इस आके दिया वह जब चला गया जल्यल्दी स्कूल बेजने के बाद आठ बज गया उसके बाद मैंने चाय वगर बनाई काम करने के लिए तो उसी में उलच कर रहे गए मैंने जैती सोचा कब नहाने जाओंगी तो कुछ लोग हैं वह आ गया मेरे फान करके उनको बुला लिया और उनके पीछे कुछ लोग मतलब बढ़ ही थे वो और कुछ बनाने का बनवाने का मैंने सोचा है क्या सोचा है और मतलब की क्यों सोचा है यह मैं आपको आगे बताओंगी तो उसमें दो घंटा समय लग गया सारा कलकुलेशन सारा सब कुछ डिजाइन वगेरा समझाने मे ने का यह तुमी से संबब है तो दाउम वगेरा कॉस्ट कुछ ज्यादा वो बता रहे थे उसमें तरक वितरक करने में दो गंटे का समय लग गया तो सारे दस से ग्यारा वहीं पर बज़ गया फिर मेरे आपका मसाज किया उसको नहाए उसको फिडिंग कराया फिर मैं नहां मैं खुद आज लेट से नहाए उसके बाद रोने लगी कि जल्दी अली मैंने किसी तरह से रोटी और आलू का खाया डाल पी फिर उसको लिया उसको मसाज किया नहाया फिडिंग कराया अब मैं उसको टीवी के रूम में देकर आई हूं और आज जो सारे मंत्री सपर ले रह में मेरे पास इतना समय नहीं था मैं वीडियो बना पाऊं घड़ी इतना जवरदस्त दोखा दे दिया कि हाल वाले घड़ी में साड़े छे बज रहा था मतलब दो गंटा वह स्लो था मैं उसी को सोचकर अराम से बैठी हो मेरे बेटी को साम में क्या हो गया था भगवान जा सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आप लोगों ने दिखाई है और बिल्कुर अलकी बारिष पहले मुझे और भी बात करने का मन है लेकिन वहां वह रोना पर पड़ता है वह रूम तो जो भी गारे जाते हैं उसके आवार आते रहते हैं तो पूरा रूम है पूरा मैसी है और भी वजयती हैं मैं आपको दिखाती है कि देखाने यह यह देखी रात में यह जो कुछ सारीया है सिफान दोन आखने की तोमेंने पेड़नी निहीं यह तो एक करिम कररद पहन सब गरिबली हुआ हरा था उसलिए सब निकाल हूँ क्योंकि कहीं जाने में क्या होता है कि करना पड़ता है कि जल्दे खीच के देखना पड़ता है कौन सा इसलिए मैं बहुत दिन से सबको पेटे कॉट इसके लिए दो गौद्र दो पता नहीं कपड़ा कहां से इतना आता है आप लोगों के साथ होता है तो कवेंट जरूर करिएगा और जो चैनल पर नहीं है चैनल सब्सक्राइब करिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइब करिएगा आप देख रहे हैं एचिब्मेंट इनॉल मैं हूं आपके साथ नम्रता कपड़ा के कहां से इतना कपड़ा कछा था बाव को जो मैं फलिया प ट्रीट करूँ सब्सक्राइब तो भ salah map मेरे पास यह मंगाना पड़ेगा आज मैंने सोचा है कि मेरे पास कोर्टन है सबसे पहले उसको लूज करूंगी alors adapter नहीं है तो बहुत और में पहंन सकती हूं आप घर मेंуг JAM नाइटीन पहंते पयंते परिषad सब्सक्राइब करने का सोचा है क्योंकि जो मैंने रूटिन वनाया था उसमें सारे सारी में विकोग कर लिया खाना परना सब कुछ हो गया है सबसे बेटी को अच्छे यहां पर तुला दूंगी उसके घंटे मेरा बेटा भी आ जाएगा कई लोग तो भी पूजा कर रहे हैं आपको घंटी के आवाद सुनाई दे रहे होगी लेकिन आज मुझे नहाने में 11 बज़ गया मैं बहुत अफ्सूस कर रहे हैं लेकिन मैंने बिल्कुल सोच लिया है मुझे 8 बज़े तक नहाना है क्योंकि अब मेरी बेटी पलतने लगेगी फिर मुझे मुझे मुस्किल हो जागा मैं अकेला छोड़कर नहीं नहा सकती हूं और मैं बताओंगी यह सारी यहां पर रखा रह गया इसका प्रतिक्रिया सु फोल्ड कर रही हूं उस पर लाल ब्लाउज पहने हो इस पर बहुत अच्छा लग रहा है जो अभी इस वीडियो में मैंने ब्लाउज पहना है हलांकि इस पर प्लैन ग्रिन ब्लाउज है तो चुकि इसमें फ्लावर है दू-3 कलर का तो इस पर कोई ब्लाउज असानी से चल जियू-3 के दिन ब्लाउज फूल्ड नहीं किया है तो इस जो प्लू और फोल्ड करूं गरें नहीं किया है तो यह सारी यह साड़ी कापी अच्छा है बिल्कुल आपका जो रिजनेवल प्राइस में है डेली वियर के लिए बिल्कुल सौप्ट साड़ी है और यह जो ब्लैक लगा आप देख रहे हैं यह साड़ी मेरी दीदी लेकर आये थी छटी में बिल्कुल सौप्ट साड़ी है यह लक्षमी पतिकाई है और इस पर ग्रे और ब्लैक लाइनिंग में ब्लाव जाए लेकिन इस पर ब्लैक भी आसानी से चल सकता है और यह चटी वाला साड़ी है तो ऐसे होता है कि सनीग्रा आप अस्वांत होता है इस तरह करके मंगलवार को आप प्रियास करें लाल साड़ी पहनने का तो यहां पर देखिए जो रख्षावंदन की दिन मैंने खरीदा था वह चीज मैं आपको दिखा रही है जिन साम में मैंने बताया था जो मैं मार्केट चली गई थी अच्छावंदन की दिन तुर्पा यही लेने गई थी दिया तो मैंने कहा था आप लोगों को को बड़ा चीजी लेने गई तो यही बड़ा की मैंने कंदन लिया है इसमें अभी लाह नहीं भरवाया है जो लाह होता है लाग और यह चोने कंदन मैंने लिया है जो साधी में मेरा चखा हुआ था वो मेरा साइट बहुत बढ़ा था दो छे था और वो हॉल मार्क तोना नहीं था उस पर नजर पड़ी वरना यह रखाई राजादा मैं तो पहन के दिखती हूं कि रुतार के रख दूँगी इस तरह मैंने जाउन के बनबाया है ताकि मैं इसके भी पहन लूँ चूडी पे और वी किसी चीज पे तुपईता लगता है चूडी से यह बड़ा होना चाहिए लेगिन यह चुपी ओवेल है यह वाला ग्रीन वाला इसलिए यह अंदर में दिखाया है वरना यह वाकर बह ज़्यादा भारी है तब तो आप नहीं भी परवा सकते हैं लेकिन यह ज्यादा भारी नहीं है कि यह दूट अ कि भादब महिने में एक सिंघ नचत राता है जिसमें कि आपको अपने सभी कपड़े में धूप लगाना होता है तो वो भी काम मुझे करना है इससे क्या होता है साल भर आपके कपड़े में किड़े मकुड़े नहीं लगेंगे और आपको घड़ी दिख रहा होगा अभी शबा एक बच गया है लगवागी एक सबा घंटा से मैं यह काम कर रही हूँ और साड़े साड़े को मैं है कि और यहां पर जितना अभी है विस आड़े था जो पोलेशन में पैक था उसको मैंने सेट कर दिया और जितना हैंग करने आप पतला साड़े था वोग सारा मैंने इधर हैंग कर दिया है उपरका नीचे का अभी सब कुछ यूंहीं है अब सब को एरेंज करना है के कर तो रखना है यह ग्रीन वाले साड़ी मैंने ओनलाइन मंगवाया है और सब कुछ आप लोगों के साथ सेयर किया है उसका भी ब्लाउज नहीं बनाया है मैंने तो डेली वियर मैं अलग रख रही हूं दो ही कॉटन साड़ी मेरे पास है याने कि तांत कॉटन जो भी होता है मैं हलक हाइज मैं दो मैंने पूरा पज्रार के रख दिया है जा निचया जाने पूरा बजर मैंने खाली कर दिया औहिए ज Denk committee पूरा गोद्रियों मने खाली कर दे़िया और नीचे देखिये नीचे इतना सब cc अधर है और यह बेड़ पर इतना है तो मैंने डेली बीर करके रख दिया और है इसे इसे साड़ियां जिसको की रिपेरिंग करके पाना है यह समय अलग करोंगे इतना बजार लगाया तिसको समधने में समय तो लगेगा ही और भूग भी मुझे लग गई है अब तक मेरा लहंगा साड़ी है यह तो कभी मैंने पहना ही नहीं किसी फेस्टिवल में मैं पहनूंगी इस बाद यह होता है जो चीज़ अंदर रखाया आता है यही मुस्किल हो जाता है जलिए देखते हैं कितना कुछ इसमें समेट पाते हैं यह सारा प्यटिंट्ट जो हारन किया हुआ है और यह जितना मैंने रखा है क्या चिनकों किया है है सब को सहीज़ेक्पो लगवग है 25-40 पैटिंट कॉट कंट है क्योंकि 10 10 11 पैटिखवार को इसमें है लगवग 10 14 ए shapes साथ आठ नौद दस इसमें है और बांकि 25 ते 30 पेटिकॉट इसमें है जो कि आरन करके मुझे रखना है और सारा ब्लाज मैंने अभी इस तरह से इसको भी खेरा है कुछ जो वर्क किया हुआ ब्लाज है ब्लाज के इसमें है इसमें है और इदार है इसको भी मैं हटाओंगी ए करके निकालोंगी जो डेली यूज में काम आयागा उसको अलग कर लोंगी और इस तरह से अभी इस तरह से सारा में रख कर फिर आपको पूरा गॉद्रेज दिखाती हूं इसमें तो भी समय लगने वाला है बहुत ज्यादा इस तरह से मैंने पूरा गॉद्रेज एरेंज के कि और आप समझ सकते हैं फिर्भी मैंने कम ही समझे लिया वितीन बज रहे हैं ज्यादा समय नहीं हो राया है और और अगृष सच्बाव हैं और नहीं ह fentitu applicableapter लगवग यहां तक बिल्कुल एक भी बार नहीं पहना गया है बिल्कुल नियू है और उसके बाद यह लांगा साड़ी और तुनि वगवग यहां रख दिया है ज्यादा है नहीं मीडियम में और बांकि यहां साड़ी स्टोरेज रखा यह बलाउज का जो इसका चैन खुल ग करने से यह यही हुआ और यहां पर जो अभी आइरन करना करके पर रखूंगी वहां पर रखूंगे तो इस तरह से मैंने पूरा गॉद्रेश को फिनिस किया और फिर मैंने पूरा रूम जाड़ू में जाड़ू दिया गॉद्रेश जाड़ा था गंदगी था और बेटी और बेटा दोनों को सुला दिया बेटा को खाना किला के अब दोनों सो गया है तो मैंने हलके से गेट को सटा दिया है और कपड़ा साप करने में लगए हूँ क्योंकि लगबग अभी चार सबाचार हो गया है सब मेरे पास बिल्कुल कम बसता है और साड़ी कपड़े को दूने के बार इसमें कमफड़ डाल द मेरा सोया है कम थाए घंड मैं अपने बेटा को सोने देती हूं फिर उठाकर हम बर्क कराऊंगी तब तक मैं यहां पर आगी हूं अपना ब्लाज फिटिंग करने स्टिचिंग उसका खोल रही हूं उसके बाद मैं माप कर देखूंग अगर सही आया तो ठीक है नहीं तो फि कपे को डाल दोंगी और फिर बेटा को उठाऊंगी बेटा को बार्न बिटा दोंगी बेटी को फिडिंग कराऊंगी साम का समय बिल्कुल हो गया है तो संज्जा दिखाऊंगी यानि साम का संज्जा दिखा के फिर बेटे को हमबर्क कराऊंगी उसके बाद साम के खाना में लग जाओंगे इस तरह से सुभा और साम होता है लेकिन आज मैंने बहुत बड़ा काम किया है एक तो बालकनी आती हूं मैं बहुत कोस हो जाती हूं तुलती का पौधा देखकर और आज मैंने बहुत ही बड़ा काम किया है गौदरिश को एरेंज करके ज्यादा दिमाग सामत लग रहा है और मैं बोल रहे थी कि जो मेरे काम करने वाली बाई है वह जब जाड़ों पुछा करने रूम गई तो उसने एक दू साड़ी को छू कर देखा और मेरे से बहुत ज्यादा लड़ाई कि आपके पास इतना सौप्ट साड़ी है मुझे नहीं देते हैं और भी बहु तो मिलती हो डियर मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में बने रहेगा इस चैनल के साथ अपना बहुत बहुत ज्यादा ध्यान रखेगा बाई वाई डियर बाई वाई लब यू ओल